नमस्कार, Des Ki Baat में मैं Kadambini Sharma हूं आपके साथ और सबसे पहले हम बात कर रहे हैं विधानसभा चुनावों की। महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के लिए BJP ने एक और लिस्ट जारी कर दी है। BJP के इस लिस्ट में 22 उम्मीदवार हैं। इसके साथ ही BJP अब तक 121 उम्मीदवारों का ऐलान कर चुकी है। उल्हासनगर से कुमार उत्तम चंद को टिकट मिला है। लातूर ग्रामीण से रमेश काशीराम को टिकट, पंढरपुर से समाधान महादेव BJP प्रत्याशी जत से गोपीचंद कुडली को टिकट मिला है। शिराला से सत्यजीत शिवाजी राव BJP प्रत्याशी हैं। धुले ग्रामीण से राम भदाने को टिकट है। मलकापुर से चैनसुख मदनलाल को टिकट मिला। अकोट से प्रकाश गुणवंत राव को टिकट दिया गया। अकोला पश्चिम से विजय कमल किशोर को टिकट, गढ़चिरौली से मिलिंद रामजी को टिकट और नासिक सेंट्रल से देवयानी सुहास को टिकट मिला है। रौनक कुकड़े हमारे सहयोगी इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं इस फहरिस्त पर। रौनक, क्या खास है इस फहरिस्त में? कौन से ऐसे नाम हैं जो वहां पर जिनकी उम्मीद नहीं थी या फिर जिनकी उम्मीद थी, क्या कुछ है इसमें?
आज देखिए कादम्बिनी, अगर इस पूरी लिस्ट को गौर से देखें तो मुख्य तौर पर BJP की इसमें साफ एक रणनीति दिख रही है कि BJP के साथ जो लोग लॉयल रहे और खास तौर से कई पुराने विधायकों को टिकट दिया गया है। इसके अलावा पिछली बार जो विधायक हार भी गए थे ऐसे लोगों को भी टिकट यहाँ पर दिया गया है, जिसका जिक्र आपने किया कि मलकापुर से चैनसुख संचेती, चैनसुख संचेती पिछली बार मलकापुर सीट से बहुत ही कम अंतराल से चुनाव हार गए थे, लेकिन उसके बावजूद इस बार उन्हें वहां पर टिकट दिया गया है। BJP का सर्वे बताता है कि मौजूदा Congress विधायक के खिलाफ वहां पर एंटी इनकम्बेंसी है, लिहाजा अगर आ, अपने पुराने ही नेताओं पर दाव खेला तो ये इस बार जो है वो आ, सीट जीती जा सकती है। ऐसे ही पुणे की कस्बे की सीट जो कि इस बार हेमंत रासने को दी गई है। हेमंत रासने वही व्यक्ति है जो कि दो साल पहले जो यहाँ पर उपचुनाव हुआ था, उस उपचुनाव में BJP की टिकट से हार गए थे। ये बहुत ही सुरक्षित सीट BJP की पुणे के कस्बे से मानी जाती है, लेकिन उसके बावजूद लगभग 20 साल के बाद BJP उपचुनाव में सीट हार गई थी। तो उसी हेमंत रास्ते पर फिर एक बार हारने के बावजूद BJP ने दाव चला है। बाकी अधिकतर लोगों को रिपीट किया गया है, जो विधायक मौजूदा विधायक है ऐसे ही लोगों को जो है रिपीट करने की कोशिश की गई है। इस लिस्ट की ओर बहुत ज्यादा ध्यान जो है वो लोगों का नहीं था। जो तीसरी लिस्ट रहेगी जिसमें कई सीटों पर जो विवाद देखने को मिल रहा है, ऐसी सीटों से BJP फिलहाल बचती हुई दिखाई दे रही है। ऐसे नाम जो है फिलहाल BJP की लिस्ट में दिखाई नहीं दे रहे। खासतौर से विदर्भ इलाके की बात की जाए, मुंबई की बात की जाए, एकनाथ शिंदे के साथ जहां पर विवाद BJP का देखने को मिल रहा है, उस नामों का ऐलान अब तक नहीं किया गया है। जी
रौनक, आमतौर पर BJP जो है वो बड़े चुनकर ऐसे लोगों को ही, ऐसे उम्मीदवारों को ही टिकट देती है जो हारे नहीं। ऐसे में हार जो चुके हैं लोग, उनको आखिर टिकट किस बिना पे दिया जा रहा है? सिर्फ वफादारी का इनाम है या कुछ और भी है?
अजय देखिए, मोटे तौर पर जो जानकारी मिल रही है कादम्बिनी, उसके मुताबिक पार्टी ने एक सर्वे कराया और सर्वे के जरिए पार्टी ये समझने की कोशिश कर रही है कि अगर सामने का जो उम्मीदवार है, ये आप पैटर्न भी देख सकते हैं कि जब भी विपक्षी दल की सूची आती है उसके एक घंटे के तुरंत बाद BJP अपनी सूची ला लेती है। तो जो नैरेटिव सेट होने का कोशिश है या फिर मीडिया में सामने की पार्टियों के नाम जब तक चले और उनको बहुत ज्यादा रन मिले, उससे पहले BJP उसके तुरंत बाद BJP अपने कैंडिडेट्स के नाम ऐलान कर देती है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि एक तो सर्वे के आधार पर BJP पुराने लोगों पर ये दाव चल रही है, दूसरा BJP को ऐसा लगता है कि अगर सामने जो विधायक है उनके खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी है तो उसका फायदा अपने पुराने लॉयल्स को अगर टिकट दिया जा सके तो इसका हो सकता है। जी।
बहुत शुक्रिया आपका रौनक इस पूरी जानकारी के लिए। तो काफ़ी अहम यहाँ पर जो इंसाइट्स हैं वो रौनक ने साझा किए हैं कि पुराने लोगों को अगर वहाँ पर लगता है कि सीट जीत सकते हैं तो उनके साथ उनको फिर से टिकट दिया जा रहा है। इस बीच बाकी पार्टियां भी इसमें मशक्कत कर रही हैं। महाराष्ट्र चुनाव को लेकर मुंबई से दिल्ली तक बैठकों का दौर भी जारी है। NCP Sharad Pawar ने उम्मीदवारों की दूसरी लिस्ट भी जारी कर दी है। इस लिस्ट में 22 उम्मीदवारों के नाम हैं। अभी पार्टी की ओर से 11 उम्मीदवारों के नाम बताए गए हैं। बाकी के नामों की घोषणा बाद में की जाएगी। बीड़ से संदीप क्षीरसागर, येवला मानिक राव शिंदे, सुनीता चारोस्कर, ढिंडोरा ओमी कलानी, उल्हासनगर सत्यशील शेरकर, जूनर अश्विनी कदम, पार्वती दीपक चौहान, पलटन सचिन दोड़के, खड़ा ख्वासला। तो ये नाम अभी बताए गए हैं और नाम कुछ देर में आ सकते हैं। महाराष्ट्र के लिए Congress की भी दूसरी सूची जारी हो गई है। दूसरी सूची में 23 उम्मीदवारों के नाम हैं। नागपुर दक्षिण से गिरीश पांडव, इस जगह को लेकर Nana Patole और संजय राउत के बीच विवाद हो गया था। आखिर Congress ने ये सीट ठाकरे को न देकर अपने कब्जे में ले ली है। भंडारा की सीट पर Congress ने पूजा ठवकर को उम्मीदवार बनाया है। ये सीट Uddhav Thackeray को चाहिए थी, लेकिन Congress ने अपना उम्मीदवार दे दिया है। Congress के कदावर नेता सुनील केदार की पत्नी अनुजा केदार को टिकट दिया गया है, जबकि कल ही Rahul Gandhi एक ही घर में टिकट देने की वजह से नाराज हो गए थे। और इस पर और जानकारी के लिए चलते हैं हमारे सहयोगी पारस दामा के पास।
महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव से पहले Congress ने अपनी कैंडिडेट्स की दूसरी सूची जारी कर दी है। इन 23 लोगों की सूची में क्या खास है, हम जानेंगे हमारे वरिष्ठ सहयोगी रौनक कुकड़े से।
रौनक, Congress ने आज 23 लोगों की दूसरी सूची जारी की है, क्या खास है इनमें, कौन सी कौन सी जगहें हैं जहां से कैंडिडेट्स को उतारा गया है?
देखिए, कुल मिलाकर अब तक Congress पार्टी इकहत्तर उम्मीदवारों के नामों का ऐलान कर चुकी है, लेकिन अगर इस सूची दूसरी लिस्ट की अगर बात की जाए तो मुख्य तौर पर जो इसमें बड़ी बातें सामने निकल कर आ रही है, नागपुर की दक्षिण सीट यानी साउथ नागपुर की विधानसभा सीट जिसको लेकर टकराव Shivsena और यूबीटी के बीच में, Shivsena यूबीटी और Congress के बीच में देखने को मिल रहा था, अब वो, वो सीट पर Congress ने अपना कैंडिडेट जो है वो घोषित कर दिया। गिरीश पांडव वहां से चुनाव लड़ेंगे। इसके अलावा मैं सावनेर की बात करना चाहूँगा, Congress के वरिष्ठ नेता है सुनील केदार, आ, आ, उनकी पत्नी अनुजा सुनील केदार जो है सावनेर सीट से चुनाव लड़ेगी। ये Congress का गढ़ माना जाता है और पहली बार उनकी पत्नी जो है वो विधानसभा चुनाव के समर में जो है अपनी किस्मत आजमाती हुई दिखेगी। मुंबई की अगर बात की जाए तो मुंबई में जिन सीटों का ऐलान किया गया है उनमें से एक सीट है चारकोप की, जहां पर यशवंत जयप्रकाश सिंह एक उत्तर भारतीय चेहरे को यहां पर Congress मौका देते हुए दिख रही है, क्योंकि आपको मालूम है कि मुंबई में उत्तर भारतीय गुजराती समुदाय जो है वो निर्णायक भूमिका निभाता है, तो यहाँ पर एक उत्तर भारतीयों को मौका दिया। इसके अलावा सायन कोलीवाड़ा जहाँ पे गणेश कुमार यादव को मौका दिया, ये भी एक उत्तर भारतीय चेहरा है। हालांकि रवि राजा सायन कोलीवाड़ा से काफ़ी ट्राई कर रहे थे, बीएमसी में Congress का एक बड़ा नाम है, वे लगातार Congress हाईकमांड से मिल रहे थे, लेकिन उनकी यहाँ पर दाल नहीं गल पाई है और गणेश कुमार यादव को जो है मौका दिया गया है। जी
रौनक, सबसे महत्वपूर्ण यह है कि हम लगातार देख रहे हैं कि MVA के अंदर सीट बंटवारे को लेकर लगातार विवाद है, लगातार पेच फंसा हुआ है। जो लिस्ट हमने देखी है उसमें भी ऐसी कई सीट थी जहां पर पेच फंसा हुआ था। क्या मामला सामने आया है कि क्या ये विवाद सुलझने का नाम ले रहा है या अभी भी विवाद है किसी सीट पे?
जी देखिए, ये जो दूसरी लिस्ट आई है ये एक्सपेक्टेड लिस्ट है, मतलब ये सीटें तो Congress को मिलनी ही थी, इसमें कोई ज़्यादा विवाद जो है वो नहीं था। अब जो तीसरी लिस्ट आएगी उस पर सबकी नज़र टिकी हुई है, क्योंकि जो विवादित सीट है जैसे मुंबई की कुलाबा की सीट हो गई, उसको लेकर कोई क्लैरिटी नहीं है कि वो यूबीटी के पास जा रही है या Congress के पास जा रही है। वर्सोवा की एक मुंबई की सीट है, उसको लेकर भी विवाद है, वहाँ Shivsena यूबीटी भी दावा कर रही है और इसके अलावा Congress का भी दावा है, तो इसको लेकर आज की लिस्ट में कोई क्लैरिटी नहीं है। वैसे ही विदर्भ की दरियापुर की सीट है जहाँ जिसको लेकर विवाद है, रामटेक की सीट है जिसको लेकर विवाद है, वहाँ पर अब तक कोई क्लैरिटी नहीं आई है। तो जिसको लेकर विवाद है उससे बचते हुए बाकी नामों को आज Congress पार्टी ने यहाँ पर क्लियर किया है। केवल एक ही सीट दक्षिण नागपुर की, मुझे लगता है इसको लेकर बहुत ज़्यादा विवाद हुआ था, उसको लेकर Congress पार्टी ने वो सीट अपने पाले में पाने में Congress पार्टी कामयाब हुई है।
MVA में Seat Sharing फार्मूला को लेकर लगातार बैठकें चल रही हैं और उसी के मद्देनज़र जो है दूसरी लिस्ट Congress ने आज जारी की है जिसमें 23 नाम हैं। वहीं विवादित सीटों पर अभी भी फैसला नहीं हो पाया है MVA में और लगातार जो है इस फार्मूला को सही से बिठाने की कोशिश MVA कर रहा है। मुंबई से कैमरामैन महेश हलवाई के साथ पारस दामा, NDTV India के लिए।
इधर महाराष्ट्र में समाजवादी पार्टी ने सीटों को लेकर उनकी मांगें न माने जाने पर अल्टीमेटम दे दिया है। अबू आजमी ने कहा है कि उनकी मांगें नहीं मानी गई तो उनकी पार्टी 25 सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर सकती है।
हमारा आपस में अगर सीटों की खींचातानी होगी, मैं समझता हूँ ये बिल्कुल ठीक नहीं है। हमें भी शामिल किया गया है महाविकास अघाड़ी में, लेकिन अभी तक हमारी कोई सीट की बातचीत नहीं हुई है। आदरणीय Sharad Pawar साहब ने कल दोपहर तक मुझे बताया है कि मैं कल बताऊंगा आपको क्या करना है। मैंने पांच सीटें अनाउंस किया है और पांचों सीटें ऐसी हैं जो कि मैं ही चुन के आ सकता हूँ। ये पांचों सीटें मुझे देनी चाहिए उनको। मैं इंतज़ार करूँगा, इंतज़ार करूँगा। देखिए, मैं कभी भी वोटों का बंटवारा नहीं चाहता हूँ। मैं कभी नहीं चाहता हूँ कि हम सीटों के लिए वहाँ महाविकास अघाड़ी में कोई दरार पैदा करें, लेकिन जो लोग यहाँ सीटें देने वाले हैं वो अगर नहीं चाहेंगे कि भाई समाजवादी को नहीं लेना, जैसे पहले भी दो तीन इलेक्शन में ऐसे ही हुआ है, तो फिर मैं मजबूर हूँगा और मैं बीस पच्चीस सीट फिर लड़ाऊंगा।
महाराष्ट्र के लिए Shivsena यूबीटी की भी दूसरी लिस्ट जारी हो गई है। दूसरी लिस्ट में 15 उम्मीदवारों के नाम हैं। मुंबई से तीन और ठाणे से दो उम्मीदवारों के नाम कल्याण पश्चिम से सचिन बासरे, कल्याण पूर्व से धनंजय बोडरे, वडाला से श्रद्धा श्रीधर जाधव, शिवडी से अजय चौधरी और बायकला से मनोज जामसुतकर। और महाराष्ट्र चुनाव में इस बार ठाकरे परिवार के एक और सदस्य राज ठाकरे के बेटे अमित ठाकरे की एंट्री हो रही है। अमित ठाकरे को महाराष्ट्र नवनिर्माण सेना ने माहिम से उम्मीदवार बनाया है। अब BJP नेता आशीष शेलार ने अमित ठाकरे को समर्थन देने का प्रस्ताव दिया है। आशीष शेलार ने कहा कि वो देवेंद्र फडणवीस के सामने इस बात का प्रस्ताव रखेंगे और अंतिम निर्णय आलाकमान का होगा। उन्होंने कहा कि राज ठाकरे ने राजनीतिक रिश्ते और दोस्ती हमेशा निभाई है। ये अमित ठाकरे का पहला चुनाव है। महायुति को मिलकर उनको समर्थन देकर चुनाव जितवाना चाहिए।
महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव को लेकर जो सरगर्मियां हैं वो वो तेज़ हो चुकी है। हमारे साथ बात करने के लिए BJP के मुंबई अध्यक्ष आशीष शेलार जी हैं। सर, सबसे पहले तो अमित ठाकरे जो है वो भी चुनाव लड़ने वाले हैं, उनका डेब्यू होने वाला है महाराष्ट्र के पॉलिटिक्स में, लेकिन उसके बावजूद हम देख रहे हैं कि किस प्रकार महाविकास अघाड़ी ने अपना उम्मीदवार उस सीट से घोषित कर दिया है। BJP और Shivsena के जो अलायंस है उसमें से Shivsena ने भी अपने उम्मीदवार घोषित कर दिए हैं। आपने एक पहल की बात की आला कमान से कि इस बार अमित ठाकरे को सपोर्ट किया जाए, कारण क्या है और कितना संभव लग रहा है सर आपको ये?
देखिए, मैं इसको स्पष्ट करना चाहता हूँ। पहली बात तो हमारे अलायंस में कोई भी बेबनाव या झगड़ा नहीं है। दूसरी बात, मैं कोई सदा सरवणकर जी के उम्मीदवार का विरोध भी नहीं कर रहा हूँ। जहाँ तक मैं हूँ, महायुति का सिपह सालारी हूँ।
मेरा ऐसा मानना है कि महाराष्ट्र की एक संस्कृति परंपरा बनी है, रही है, जहाँ पर कुछ जगह पर अबाव पॉलिटिक्स सोचा जाता है। राज ठाकरे जी ने रिश्ते निभाना ये व्यवहार किया है, हम सबने उसको देखा है। हिंदुत्व की भी विचारधारा वो लेकर चल रहे हैं। तो मुझे ऐसा लगता है कि मैं अपील करूं और मैं करने वाला हूं एकनाथ जी, देवेंद्र जी से और अजीत दादा से कि आप तीनों इसके बारे में सोचें और अपने परिवार का कोई लड़का खड़ा है, बच्चा खड़ा है, अपना या युवा दोस्त खड़ा है, तो उसको मेडन पहले चुनाव में उसको मदद करे। ये मेरी पहल है, अंतिम निर्णय तो तीनों दल के नेता ले, ऐसा मुझे लगता है।
दिल्ली में एक बार फिर यमुना नदी में हर जगह जहरीला झाग दिखने लगा है और इस पर राजनीति भी जबरदस्त हो रही है। दिल्ली BJP अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा ने गुरुवार को यमुना नदी में डुबकी लगाई थी, जिसके बाद से उनकी तबीयत बिगड़ गई है। यमुना में डुबकी लगाने के बाद उनके शरीर में रैशेज हो गए थे और सांस लेने में परेशानी हो रही थी। उनका इलाज दिल्ली के आरएमएल अस्पताल में चल रहा है। वीरेंद्र सचदेवा ने गुरुवार को आईटीओ घाट पर यमुना में डुबकी लगाते हुए सर, आप सरकार के खिलाफ अनोखा प्रदर्शन किया था। उन्होंने अरविंद केजरीवाल और मुख्यमंत्री आतिशी को भी यमुना में डुबकी लगाने का न्योता दिया था। लेकिन सवाल सिर्फ राजनीति का नहीं है, लोगों की सेहत का है। छठ पर्व पर बड़ी संख्या में श्रद्धालु यमुना नदी में स्नान करते हैं। ऐसे में यमुना में जहरीले झाग से उनको गंभीर बीमारियां हो सकती हैं। अब हम आपको बताने जा रहे हैं कि छठ पर यमुना में नहाना कितना खतरनाक हो सकता है। यमुना नदी के जहरीले झाग में अमोनिया और फॉस्फेट की ज्यादा मात्रा है। इससे कार्बन के कण निकलते हैं जो स्वास्थ्य को नुकसान पहुंचाते हैं। सांस, त्वचा, गले में दर्द और आंखों में जलन जैसी गंभीर समस्या हो सकती है। अस्थमा, त्वचा में जलन, चकत्ते निकलना और खतरनाक एलर्जी हो सकती है। सफेद झाग में जहरीले केमिकल लिवर, किडनी को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। कितना सुरक्षित है, कितना सही है यमुना में इस वक्त स्नान करना, इसके लिए जानकारी के लिए सीधा हम चलते हैं। खास मेहमान हमारे साथ जुड़ रहे हैं, दीवान सिंह हैं, संयोजक हैं यमुना सत्याग्रह के। दीवान सिंह जी, सालों से सुन रही हूं मैं कि यमुना साफ होगी, सुप्रीम कोर्ट तक में ये बात उठी, लेकिन यमुना साफ अब तक नहीं हुई। एक बार फिर से छठ पर्व आया है, श्रद्धा का पर्व है और यमुना में लोग स्नान करते हैं। ऐसे में अभी जो हम देख रहे हैं वहाँ की हालत, कितना सुरक्षित है स्नान कर रहा है यहाँ पर, खासकर तब जबकि एलजी खुद बीमार हो गए यहाँ पर स्नान करने के बाद।
देखिए कादम्बरी जी, ये तो जग जाहिर है बात कि पानी बहुत गंदा है, झाग है उसके अंदर, फॉस्फेट अमोनिया बहुत ज्यादा मात्रा में, तो ये बॉडी को खराब करेगा, बीमारी कुछ भी हो सकती है, स्किन की तो होनी है, और क्योंकि स्किन के थ्रू सारे टॉक्सिन्स एब्जॉर्ब करती है बॉडी, तो बाकी ऑर्गन्स पे भी फर्क पड़ता है। आ, ये डॉक्टरी लोग, चिकित्सा के लोग इसको बेहतरीन बता सकते हैं इस विषय पर। बाकी मेन कारण क्या है इस यमुना का इतना गंदा होने का, मेरा उस पर ज्यादा चिंता है।
जी।
एक तो यमुना में इनको 10 क्यूमेक पानी कम से कम प्रोविजन है, वो छोड़ना चाहिए, लेकिन वो पानी नहीं छोड़ते हैं। ये सबकी जिम्मेवारी कि इतना पानी यमुना में बहे हमेशा, साफ पानी। दूसरा, नदी में गंदा पानी डालने का कोई प्रोविजन नहीं है। गंदा पानी ये नजफगढ़ नाला, इधर से शाहदरा ड्रेन, नजफगढ़ नाला तो यूं कहिए कि साहिबी नदी है जिसको नाले में तब्दील कर दिया है। तो इसमें करीब दिल्ली के अंदर करीब 36 एसटीपी हैं, 36 में से 22 एसटीपी ऐसे हैं जो कि अपने स्टैंडर्ड पैरामीटर पर काम नहीं करते हैं।
हम्म।
तो अब आप सोचिए कि गंदा पानी उन एसटीपी में जाता है और गंदा ही निकलता है और आगे जाके नालों में गिरता है, नालों से यमुना में आता है।
हम्म हम्म।
और बहुत अनऑथराइज्ड कॉलोनीज है दिल्ली के अंदर भरी पड़ी हैं, जिनके अंदर सीवर नेटवर्क कई जगह नहीं है, है तो काम नहीं कर रहे हैं, और नई अनऑथराइज्ड कॉलोनी बनती जा रही हैं।
हम्म।
और करीब 2 लाख इंडस्ट्रीज ऐसी हैं अनऑथराइज्ड, जो कि पता नहीं उनका कैसे चल रही हैं, कहाँ वे अपना एफ्लुएंट को छोड़ती हैं। तो ये बड़ी भयावह स्थिति है दिल्ली की। और इसके पीछे सबसे बड़ा दूसरा कारण ये कि एक कैच 22 सिचुएशन के आपने इतना कर दिया फिर इतनी जरूरत आ गई है। अब ये इंटरसेप्टर सीवरेज प्रोजेक्ट इन्होंने स्थापित की थी और 2012 में ये लगभग कमीशन होनी थी और होते होते लगभग अब काफी पूरी हो चुकी है।
जी।
अब जब ये डिजाइन की गई थी 2003-4 में, जब, जब दिल्ली की सीवेज जो जनरेशन है वो बहुत कम थी इसके मुकाबले जो आज है, बढ़ चुकी है, तो उसको कौन, जो बढ़ चुकी है उसको कौन ट्रीट करेगा?
हाँ।
अब आप थोड़ा सा भी सीवेज किसी साफ पानी में डालेंगे तो गंदा हो जाएगा साफ पानी भी। ये तो पूरा 17 नाले जा रहे हैं गंदे नदी के अंदर, और 80% सीवेज दिल्ली का ही है।
हाँ।
तो सारी जिम्मेवारी, 80% जिम्मेवारी दिल्ली की है। हरियाणा से भी आता है, ऊपर से सोनीपत पानीपत से, इधर बहादुरगढ़ से आता है जो मुंगेशपुर ड्रेन के माध्यम से आता है।
हाँ। हाँ।
तो जिम्मेवारी तो सारी स्टेट्स के जो लगती है जो गंदा पानी डाल रही हैं। लेकिन सबसे खतरनाक चीज है कि जब दिल्ली को पता है कि वो अपनी गंदगी को साफ नहीं कर पा रही है, तो दिल्ली फर्दर एक्सपेंड क्यों कर रही है? दिल्ली सरकार और डीडीए दिल्ली को एक्सपेंड करते जा रहे हैं, इसका अर्बन एक्सपेंशन करते जा रहे हैं। अर्बन एक्सपेंशन का मतलब हुआ कि आप और सीवेज जनरेट करेंगे। अगर आपसे प्रेजेंट सीवेज जितना है वो आप ट्रीट कर नहीं सकते हैं, और आप कह रहे हैं हम और एक्सपेंड करेंगे और और सीवेज जनरेट करेंगे, तो आप कैसे यमुना को ठीक करेंगे।
हम्म।
ये इसे कहते हैं कैश ट्वेंटी टू सिचुएशन। इस सिचुएशन में अगर शहर को आपने लाके रख दिया है और आप रुक नहीं रहे, दिल्ली के अंदर सत्रह लाख फ्लैट बनाने की एक लैंड पुलिंग स्कीम आई है, जिसके तहत पूरी आउटर दिल्ली में जो बची हुई एट्टी थाउजेंड एकड़्स की एग्रीकल्चर लैंड है, उसके अंदर सत्रह लाख फ्लैट बनने जा रहे हैं। उसका अप्रूवल दिया डीडीए ने और दिल्ली सरकार ने।
हाँ।
अब आप सोचिए, इन सरकारों को समझ में नहीं आता है कि हम कर क्या रहे हैं। हम दिल्ली, अरे अगर आपको सत्रह लाख फ्लैट हमने कम से कम तब बसाते हैं, पहले यमुना साफ हो जाती है, यहाँ की हवा साफ हो जाती, फिर आप कर लेते। ऐसी जल्दी क्या है?
जैसा आप कह रहे हैं दीवान सिंह जी, जैसा आप कह रहे हैं, ये कुल मिलाकर कैच 22 सिचुएशन ही है, क्योंकि हर जगह से लोग आते हैं, मेट्रो शहर की तरफ आते हैं और उसके बाद वहाँ पर उनको कई बार नौकरियाँ मिल जाती हैं, फिर वो धीरे-धीरे करके वहाँ बस जाते हैं। कई लोगों की ये होता है और कई मेट्रोज़ की भी यही कहानी। लेकिन हर मेट्रो में अगर इस तरह से कोई नदी है तो कोई ना कोई इंतज़ाम, कोई ना कोई एक सिस्टम किया गया है जहाँ से स्थिति थोड़ी बेहतर हुई है। दिल्ली में ऐसी क्या समस्या है कि ये आ, कोई भी कोशिश जो है वो कामयाब नहीं होती, छोटी से छोटी कोशिश भी कामयाब नहीं होती, ये ऐसा क्या है?
आ, मैंने आपको बताया कि शहर का विस्तार इतना ज्यादा हो चुका है कि एक होता है ऑप्टिमम साइज, हर चीज का, हर सिस्टम का एक ऑप्टिमम साइज होता है कि इस साइज से ज्यादा हम करेंगे हम हैंडल नहीं कर पाएंगे। उस ऑप्टिमम साइज पर ये रुके नहीं है।
हाँ।
फिर जो यमुना रिवर एग्रीमेंट है उसको ये फॉलो नहीं कर रहे हैं, उसके तहत जितना साफ पानी ने नदी में छोड़ना है उसको ये छोड़ नहीं रहे हैं।
हम्म।
हरियाणा दिल्ली दोनों की मिलकर जिम्मेवारी बनती है।
हम्म। हाँ।
तो ये सारी चीजें मिलकर साफ पानी नहीं आना, और जो आता है वो गंदा पानी आता है।
हाँ।
तो इस सब शहर के सामने है और हम, हम सब की आंखों के सामने है। तो इसमें कुछ
देखिए, जो शहर के विस्तार की बात है वो शायद बहुत बड़ी समस्या है, वो शायद दिल्ली सरकार से या किसी एक से नहीं सुलझ सकती, लेकिन जो छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिसके कारण हम अब देख रहे हैं, अभी हमने जो नाम बताए उतने केमिकल्स यहाँ पर हैं, आप उसमें नहा लें, उसमें आपको स्किन रैशेज हो जाएंगे, आपके फेफड़ों पर असर पड़ जाएगा, लिवर पर असर पड़ जाएगा। ये जो केमिकल्स हैं उनको, जो आपने बताया कि सीवेज ट्रीटमेंट प्लांट्स हैं, जो एस टी पीज़ हैं, वहाँ आखिर क्या ऐसा इंतज़ाम किया जाए कि वहाँ पर ही ऐसे ट्रीट हो कि ये केमिकल्स जो हैं वो नदी में ना पहुँचे?
बिल्कुल बिल्कुल, देखिए सीटीपी ज्यादातर केमिकल इंडस्ट्री से आते हैं, वैसे हमारे डोमेस्टिक ये यूज करते हैं हम घरों के अंदर सर्फ और साबुन इन सबसे भी आते हैं, लेकिन सीटीपी जो सॉरी इंडस्ट्री के जितने होते हैं वे बहुत ज्यादा खतरनाक होते हैं। और जितने भी सरकारी सीटीपी हैं एक भी काम नहीं कर रहा है।
हाँ।
हो सकता है एक दो काम कर रहा हो, लेकिन अधिकतर काम नहीं कर रहे हैं। काम वही कर रहे हैं जो प्राइवेट वेलफेयर एसोसिएशन है जो इंडस्ट्री एरिया की, वो अगर काम कर रही है वो है वहाँ, और उस, वो सीटीपी उसके अंडर तो वहाँ काम करता है।
हाँ। हम्म।
तो इससे आप हिसाब लगाइए, सरकार को मतलब ही नहीं है कि क्या हो रहा है क्या नहीं।
हम्म।
ये सिर्फ आप मीडिया वाले हैं, आप इस मुद्दे को उठा लेते हैं, सरकार के कान पर जू नहीं रेंगती है।
तो जो जो ट्रीटमेंट प्लान्स हैं वो कैसे कैसे काम करेंगे?
चाहे वो आम आदमी,
क्या और लगाने चाहिए? जो पुराने हैं उनको ठीक कराने की जिम्मेदारी किसकी है?
देखिए, वो जो प्राइवेट है वे तो काम कर रहे हैं, इसका मतलब काम कर सकते हैं, सरकारी क्यों नहीं काम कर रही?
हाँ। हाँ।
इसका मतलब अकाउंटेबिलिटी नहीं है। अब इनको कोई ना तो कोर्ट इनको कोई सजा देता है, एनजीटी में बहुत केस चले, एनजीटी के पास पावर नहीं, हाईकोर्ट में जाता है, हाईकोर्ट कभी भी इन, इन ऑफिसर्स को सजा नहीं देता है।
हम्म। हाँ।
तो मैं ये कहूंगा कि इसके पीछे सबसे बड़ा कारण है जुडिशरी।
हाँ।
जुडिशरी टाइट नहीं हो रही है इस प्रदूषण के संदर्भ में। नहीं तो जुडिशरी अगर एक ऑफिसर को भी टर्मिनेट कर दे कि सीनियर ऑफिसर को जिसकी जिम्मेवारी है, तो मजाल है कि बाकी ऑफिसर इसको नजरअंदाज करते हुए अपने आप रोकेंगे, अरे हमसे ट्रीट नहीं हो रहा तो रोको अभी शहर का एक्सपेंशन, लेकिन उन्हें तो मतलब ही नहीं है।
हम्म। नहीं, शहर का एक्सपेंशन तो खैर मुझे नहीं लगता कि कोई भी रोक सकता है, क्योंकि वो बहुत अलग चीज़ है।
जी, मैं, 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 मैं कहना, आप सत्रह लाख फ्लैट बनाने जा रहे हैं, उसकी किसने डिमांड की है?
जी। हाँ।
किसी ने नहीं की है।
हाँ।
और ये रियल एस्टेट से ही माइग्रेशन बढ़ती है। आप अगर फ्लैट नहीं बनाएंगे, कहीं फॉर्मल हाउसिंग नहीं करेंगे, माइग्रेशन नहीं होती। जैसे मैं द्वारका में रहता हूँ, यहाँ करीब साढ़े तीन लाख लोगों के लिए फ्लैट बने थे, बनते बनते दस लाख लोग इसके आसपास बस गए हैं अनऑथराइज कॉलोनीज में।
हाँ। हाँ।
Formal housing is the biggest reason for migration. It's not a, it's not कि आप एक किसी डिमांड को केटर कर रहे हो, आप डिमांड, आप डिमांड क्रिएट कर रहे हो। ये बहुत मुश्किल नहीं है समझना, पर एक बार थोड़ा सा इसके
हम्म। अभी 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 क्या किया जाए दीवान सिंह जी, क्योंकि एक पर्व आ रहा है। मैं समझती हूँ कि शॉर्ट टर्म चार दिन, पाँच दिन, दस दिन में नहीं हो सकता है, लेकिन एक पर्व है, बहुत श्रद्धा से ये पर्व मनाया जाता है और लोग जो हैं वो चाहेंगे कि यमुना में स्नान करें, लेकिन ऐसे में क्या किया जाए? कोई सॉल्यूशन, कोई एक सुझाव जो कि अभी थोड़ा सा लोगों को मदद कर सकते, आम लोगों को जो मदद कर सके।
देखिए, मुझे तो एक ही इलाज दिखता है कि जैसे वीरेंद्र सचदेव ने डुबकी लगाई है, इस तरह सारी पार्टियों के नेताओं को यहाँ डुबकी लगवाई जाए, फिर वे चिंता करेंगे क्या करना है। अदरवाइज हम यहाँ कितनी बातें करते रहे हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। ये अकाउंटेबिलिटी की मैटर है। और डुबकी नहीं लगाना, एक स्टेज पर पानी पिए भी इसका, जिस दिन ये पानी पी लेंगे उस दिन समझ में आएगा कि कितना गंदा पानी आपने, क्योंकि मलमूत्र सारा हम दिल्ली वालों का ही है, तो हम दिल्ली, हम दिल्ली वालों को फिर अकाउंटेबल इनसे लेनी पड़ेगी अकाउंटेबिलिटी।
हाँ। हाँ। जी। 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 दीवान सिंह जी, बहुत शुक्रिया इस चर्चा के लिए। और स्थिति कितनी गंभीर है ये बिल्कुल साफ तौर पर नज़र आ रहा है और ये सिर्फ आज कल की बात नहीं है, कई वर्षों से ऐसे ही चल रहा है और अभी जो हालात दिख रहे हैं उसमें जब तक जिम्मेदारी तय ना हो तब तक ऐसे ही केमिकल्स और अलग-अलग किस्म के जो पॉल्यूटेंट्स हैं वो इस नदी में दिखते रहेंगे और हालात ख़राब होती रहेगी। एक ब्रेक लेते हैं, लौटते हैं। सीट की सियासत में आज बात गाजियाबाद की। दिल्ली से सटे गाजियाबाद जिले की सदर सीट पर हो रहे उपचुनाव में इस बार मुकाबला बेहद रोचक होने के आसार हैं। जातीय समीकरण कुछ ऐसा है जिससे यहां त्रिकोणीय मुकाबले की उम्मीद की जा रही है। क्या है गाजियाबाद का समीकरण, क्या है माहौल और कैसा होगा मुकाबला, देखिए हमारे संवाददाता रणवीर की इस खास रिपोर्ट में।
गाजियाबाद की बात हो तो ऊंची ऊंची इमारतें जहन में आती हैं, लेकिन चार दरवाजों के बीच बसा ये गाजियाबाद संकरी गलियों वाला शहर है। इस बार गाजियाबाद में हो रहे उपचुनाव में मुकाबला त्रिकोणीय है। जी हाँ, मुकाबला त्रिकोणीय है और त्रिकोणीय इसलिए कहा जा रहा है क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने ब्राह्मण को अपना प्रत्याशी बनाया तो उसके सामने गाजियाबाद सदर की सामान्य सीट पर समाजवादी पार्टी ने एक दलित प्रत्याशी उतारकर अयोध्या जैसा दांव खेलने की कोशिश की। वहीं अगर बात करें बीएसपी की तो बीएसपी ने गाजियाबाद में इस बार एक वैश्य को अपना प्रत्याशी बनाया है। BJP ने संजीव शर्मा को टिकट दिया तो समाजवादी पार्टी ने सिंहराज जाटव को मैदान में उतारा। बीएसपी ने परमानंद गर्ग को उम्मीदवार बनाया। वहीं हिंदू रक्षा दल के पिंकी चौधरी की पत्नी पूनम चौधरी भी चुनाव मैदान में हैं। आज़ाद समाज पार्टी से सत्यपाल चौधरी उम्मीदवार बनाए गए हैं।
गाजियाबाद की महान जनता पर, सम्मानित जनता पर पूरा विश्वास है कि हम सब लोगों को पूरा समर्थन जनता करेगी और भारी बहुमत से भारतीय जनता पार्टी की जीत होगी। मुद्दे वही विकास के मुद्दे हैं और जो काम रह गए हैं, हालांकि गाजियाबाद विधानसभा में बहुत काम हुआ है और जो काम रह गए हैं उन सब कामों को, विकास के कामों को पूरा करेंगे।
आम जनमानस का जो प्यार और आशीर्वाद मुझे मिल रहा है वो निश्चित तौर पर ये इशारा करता है कि आने वाले 23 नवंबर को इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी के रूप में मैं जीत दर्ज करने का काम करूंगा। जो अभी 2024 में अयोध्या में आपको देखने को मिला, वही आपको इस सदर विधानसभा के उपचुनाव में भी देखने को मिलेगा।
हमारी जो जनता है वो हमें पूरा समर्थन दे रही है, इसलिए हम अपना मुकाबला किसी से मानते नहीं। और हमारे जो मुद्दे रहेंगे वो एक तो लाइन पार क्षेत्र में सबसे पहला मुद्दा रहेगा कि एक सरकारी अस्पताल खुले, जाके वहाँ की जनता को इस बात का बेनिफिट मिले कि वो जो नोएडा भागती है या गाजियाबाद शहर की ओर भागती है अपने इलाज के लिए, तो उन्हें बड़ी दिक्कत का सामना करना पड़ता है। दूसरा, एक वहाँ पर एक कन्याओं का कोई स्कूल नहीं है, तो हम चाहते हैं कि वहाँ एक कन्याओं का स्कूल खुले, जो वहाँ की बच्चियाँ, गरीब घर की बच्चियाँ जैसी सब तरह की बच्चियाँ वहाँ आएँ और वहाँ उन्हें शिक्षा मिले।
गाजियाबाद सदर सीट BJP विधायक अतुल गर्ग के इस्तीफे के बाद खाली हुई है। बीते चार चुनावों में तीन बार BJP और एक बार बीएसपी ने यहां से चुनाव जीता, लेकिन समाजवादी पार्टी इस बार सामान्य सीट पर जाटव उम्मीदवार देकर एक प्रयोग कर रही है। सपा ने ये प्रयोग अयोध्या के आधार पर किया है। ऐसा इसलिए क्योंकि अयोध्या जिले की फैजाबाद लोकसभा सीट पर बीते लोकसभा चुनाव में सामान्य सीट होने के बावजूद समाजवादी पार्टी ने दलित समाज से आने वाले अवधेश प्रसाद को प्रत्याशी बनाकर असंभव को संभव कर दिखाया। प्राण प्रतिष्ठा के बावजूद अयोध्या जिले की फैजाबाद सीट पर दलित प्रत्याशी की वजह से BJP को समाजवादी पार्टी से हार का सामना करना पड़ा और कुछ ऐसी ही उम्मीद समाजवादी पार्टी इस बार गाजियाबाद सदर सीट पर भी कर रही है।
समाजवादी पार्टी को ये उम्मीद इसलिए है क्योंकि अगर गाजियाबाद के जातिगत समीकरण पर नजर डालें तो कहा जाता है कि यहाँ कुल मतदाता चार लाख इकसठ हजार तीन सौ साठ हैं। यहाँ दलित मुस्लिम मिलकर हार जीत तय करते हैं। इनमें दलित मतदाताओं की संख्या लगभग पचासी हजार है। वहीं करीब पचहत्तर हजार मुस्लिम आबादी है। ब्राह्मण मतदाताओं की संख्या करीब पैंसठ हजार बताई जाती है। इसके अलावा साठ हजार वैश्य, अन्य पिछड़ा वर्ग साठ हजार, पैंतीस हजार पंजाबी, पच्चीस हजार राजपूत, पंद्रह हजार यादव और करीब चालीस हजार अन्य शामिल हैं। चुनावी मुद्दों की बात करें तो शहरी क्षेत्र होने के चलते बुनियादी सुविधाओं से ज़्यादा बड़ा मुद्दा नौकरी और रोजगार का माना जाता है। लोगों की क्या राय है, आइए जानते हैं।
चुनाव के मुद्दे होते हैं वो कहीं ना कहीं लोगों को जागरूक करने के लिए होना चाहिए कि जागरूकता में अगर मैं बात करूँगा तो हमारी इकोनॉमी में कितना प्रभाव पड़ता है वो बच्चों को और जितने भी एडल्ट्स होते हैं अठारह साल के ऊपर बच्चों को, उन सबको ये बात पता होनी चाहिए कि जो चुनाव का मुद्दा है वो पॉलिटिसाइज्ड नहीं होना चाहिए। वो चुनाव का मुद्दा केवल आपकी एजुकेशन पर, आपकी देश की देश की सुरक्षा पर, आपकी आपके ना कि केवल आपके पर्सनल हितों को लेकर होना चाहिए।
बहुत सारे मुद्दे हैं एक एक शहरी और एक देहाती दोनों तरह के मुद्दे हैं उसमें।
शिक्षा के लिए मतलब इसलिए उठना चाहिए मुबाद क्या बोलते हैं चुनाव का जब ही दिया जाएगा मतलब वोटिंग का वो करा जाएगा। शिक्षा बढ़ना सबसे ज़्यादा अच्छा बालक पढ़ेंगे अपने देशों का नाम रोशन करेंगे। शिक्षा होनी चाहिए सबसे ज़्यादा। गाज़ियाबाद में बहुत अच्छा विकास हुआ है और आने वाले इसमें भी दिखाई दे रहा है कि BJP आएगी BJP की सरकार ही बनेगी।
सामान्य सीट पर समाजवादी पार्टी का प्रयोग क्या अयोध्या जैसा करिश्मा कर सकता है, ये समझा रहे हैं वरिष्ठ पत्रकार अशोक ओझा।
भारतीय जनता पार्टी के संजीव शर्मा, बहुजन समाज पार्टी के पीएन गर्ग और समाजवादी पार्टी के सिंहराज जाटव, इन तीनों में मुख्य मुकाबला अभी तक नजर आ रहा है। हालांकि आज समाज पार्टी के सतपाल चौधरी मुकाबले को चतुष्कोणीय बनाने का भरसक प्रयास कर रहे हैं। जाटव मतदाता कभी Congress का हुआ करता था, उसके बाद वो बहुजन समाज पार्टी के साथ आया। पिछले कुछ समय से 2014 के चुनाव से देखें तो बीएसपी का जो मतदाता है, दलित मतदाता, जाटव मतदाता, उसका झुकाव धीरे धीरे BJP की तरफ होना शुरू हो गया था। लेकिन पिछले चुनाव से भाजपा की तरफ कम हुआ है और इंडिया गठबंधन और समाजवादी पार्टी की तरफ इनका झुकाव ज़्यादा हुआ है।
सबकी निगाहें गाजियाबाद सदर सीट पर इसलिए लगी हुई हैं क्योंकि अगर समाजवादी पार्टी का सामान्य सीट पर दलित प्रत्याशी उतारने का जो फॉर्मूला है वो सफल रहा तो इसको 2027 में और ज़्यादा मजबूती से इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन अगर ऐसा नहीं हुआ तो समाजवादी पार्टी को इस फॉर्मूले को लेकर के दोबारा सोचना पड़ेगा। गाजियाबाद से अपने सहयोगी पिंटू तोमर और कैमरा पर्सन विनीत वर्मा के साथ रणवीर, NDTV India.